नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत है हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाए जिससे की हमारे सबी फीडियो की नॉटिपिकेशन मिले आपको सबसे पहल नमबर एक बासे रोटी सेहर बनाने वाले के लिए भी फायदेमान है कई फिटनेस सेंटर और जीम में एक्जरसाइज के साथ सुभ बासे रोटी खाने की सला दी जाती है नमबर दो दूद के साथ बासे रोटी खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है बासे रोटी को 10 मिनिट के लिए दूद में भीको दे सुभा के नाश्टे में दूद में भीकी हुई रोटी खाए ऐसा करने से जल्द ही ब्लड प्रेशर नेंजन में रहेगा नमबर दे, ताजी रोटी की अभेक्षा बासे रोटी अधिक पुष्टिक होती है क्योंकि लंबे समय तक रखे रहने के कारण इसे जो बैक्टिरिया होते हैं वे सेहत पनाने में लापकरी होते हैं इन बातों का रखे ध्यान बासे रोटी खाने से पहले ही आपको कई बातों का ध्यान रखना पड़ेगा जैसे कि 12 से 16 गंटे पहले बनी रोटी को अगर आप खाएंगे तो ये आपको बहुत जादा फायदा पहुचाएगी आप सुभा की बच्ची हुई रोटी को रात में और रात की बच्ची हुई रोटी सुभा में खा सकते हैं परन तो इससे ज्यादा बासे रोटी हो तो उसे आपको नहीं खाना चाहिए अगर वी आपको हैई तो उसे लगट है ऊबसे आपको सुभाया पमें, ही पर वीघ delivery